Hello my dear friends, Anoop study zone में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे जो हम लोग पिछला पार्ट पढ़े थे, हम लोग क्या क्या देखे थे, कंप्यूटर का आविष्कार किस प्रकार से हुआ, कंप्यूटर का नाम किसने रखा, इसके बाद कंप्यूटर के कार्य किस प्रकार से कंप्यूटर कार्य करता है और कुछ कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट टर्म्स। उसमें से एक और इंपॉर्टेंट टर्म है आपका प्रोसेसिंग के बारे में भी जान लीजिए। प्रोसेसिंग क्या करता है, डेटा पर की जाने वाली उन क्रियाओं को जिसने सूचना प्राप्त होती है वो आपका प्रोसेसिंग कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद एक और वर्ड है आपका सूचना। जब डेटा को उपयोगी बनाने के लिए इससे संबंधित या फिर व्यवस्थित, संगठित तथा संचारित जो आपका संरचित किया जाता है तो आपका प्राप्त क्या होता है, डेटा जो प्राप्त होता है वह सूचना कहलाता है। ठीक है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इसके बाद हम लोग देखेंगे कंप्यूटर का विकास आखिर किस प्रकार से हुआ, जब से कंप्यूटर आपका इन्वेंट हुआ है, किस तरीके से वह आगे पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ता चला आया। तो हम लोग कंप्यूटर की हिस्ट्री पूरी जानते हैं, किस सबसे पहले कंप्यूटर किसने खोजा, उसके बाद उसमें त्रुटियां क्या थी, उसकी विशेषताएं क्या थी, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग आगे देखने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या है, आधुनिक कंप्यूटर जो आज अस्तित्व में है वो लगभग बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, चालीस पचास से साठ साल के करीब हुए हैं, लेकिन उसमें विकास का इतिहास बहुत ही पुराना है। कंप्यूटर हमारे जीवन के हर पहलू में किसी न किसी तरह सम्मिलित है। पिछला लगभग चार दशक से कंप्यूटर ने हमारे समाज में रहन सहन व काम करने के तरीके को बदल दिया है। कंप्यूटर के विकास का इतिहास जो है वो आपका संक्षिप्त सारणी में है, वो चलिए देख लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले कंप्यूटर का आविष्कार हुआ था, सबसे पहला आपका अबेकस का निर्माण हुआ था। इसके आविष्कारक कहाँ के थे, ली काई चेन, ये आपके चीन के थे। ठीक है, सोलहवीं शताब्दी में सबसे इसकी विशेषता क्या थी, इसकी विशेषता थी कि सबसे पहला एवं सरल यंत्र इन्होंने अबेकस बनाया था। अबेकस लकड़ी का एक आयताकार ढांचा होता था जिसके अंदर तारों का एक फ्रेम लगा होता है। ठीक है, आप अगर प्राइमरी स्कूल में जाएं तो वहाँ पे छोटे बच्चों को गणना करने के लिए अबेकस दिया जाता है। उसे वो एक बड़ा सा ट्राई आपका रेक्टेंगुलर फ्रेम में होता है, उसमें आपके छोटे छोटे गोटियाँ लगे होते हैं, उसी को आप ऊपर नीचे करके उसमें गणना करते हैं। ठीक है, क्षैतिज तारों में गोलाकार मोतियों के द्वारा गणना की जाती है। अब इसका अनुप्रयोग क्या था, जोड़ने व घटाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता था, वर्गमूल निकालने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता था। तो इसमें दो काम होता था, आप जोड़ घटा सकते थे अबेकस में और क्या कर सकते थे, किसी भी का भी वर्गमूल निकाल सकते थे। तो ये आपका आविष्कार हुआ था सोलहवीं शताब्दी में अबेकस का। सबसे पहला कंप्यूटर अगर आपका बना था तो क्या था, वह था अबेकस। निर्माण किस देश से हुआ था, तो वो चीन से हुआ था। आविष्कारक कौन थे, ली काई चेन। ठीक है, इसके बाद ने, नेपियर बोन्स ने भी ट्राई किया, जॉन नेपियर, उन्होंने नेपियर बोन्स नामक कंप्यूटर का आविष्कार किया किन्हें? जॉन नेपियर ने। वो कहाँ के थे? स्कॉटलैंड के थे। 1617 में इन्होंने इसका निर्माण किया था। ये जानवरों की हड्डियों से बनी आयताकार पट्टियाँ होती थी। दस आयताकार पट्टियों पर जीरो से नौ तक के पहाड़े इस प्रकार लिखे होते थे कि एक पट्टी के दहाई के अंक दूसरी पट्टी के इकाई के अंकों के पास आ जाते थे। इसका क्या था? गणना के लिए प्रयोग में आने वाली प्रौद्योगिकी का जो आपका राबडोलोगिया होता था इसको कहते थे। ठीक है, इसका अनुप्रयोग क्या होता था? गुणा अत्यंत शीघ्रतापूर्वक की जा सकती थी। गणनात्मक परिणाम जो था उसको ग्राफिकल संरचना द्वारा दर्शाया जा सकता था। ठीक है, तो अभी तक हम लोगों ने देख लिया 1617 तक कंप्यूटर क्या थे, केवल गणना करने के लिए बन रहे थे। दोनों जो साइंटिस्ट थे उन्होंने इस प्रकार से इसको बनाया था। इसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, इसके बाद देखेंगे स्लाइड रूल। स्लाइड रूल नामक एक कंप्यूटर का आविष्कार किया गया था। इसको किसने किया था? विलियम आर्ट विलियम आर्टरेड ने किया था। ये कहाँ के थे? जर्मनी के थे 1620 में। इन्होंने दो विशेष प्रकार की चिन्हित पट्टियां होती थी जिन्हें बराबर में रखकर आगे पीछे सरकार आपका लघुगणक की क्रिया संपन्न होती थी। इसकी और क्या विशेषता थी? पट्टियों पर चिन्ह इस प्रकार होते थे कि किसी संख्या के शून्य वाले चिन्ह से वास्तविक दूरी उस संख्या के किसी साझा आधार पर लघुगणक के समानुपाती होता था। अब इसका कार्य क्या था? यह लघुगणक विधि के आधार पर सरलता से गणनाएं करता था। तो अभी तक 1620 आ गया आपका कंप्यूटर बन तो रहे थे, लेकिन किस लिए? केवल और केवल वह गणना कर सकते थे। जोड़ घटाना, गुणा भाग, वर्गमूल निकालना, तेजी से गुणा करना, इन्हीं सभी कार्यों के लिए अभी कंप्यूटर बन रहे थे। इसके बाद आपके आते हैं पास्कलाइन, पास्कल आते हैं, ब्लेज पास्कल फ्रांस के। उन्होंने पास्कलाइन नामक कंप्यूटर का आविष्कार किया जो उन्होंने बनाया था 1642 में। ठीक है, यह प्रथम मैकेनिकल एडिंग मशीन है। यह मशीन ओडोमीटर एवं घड़ी के सिद्धांत पर कार्य करती थी। इस मशीन में कई दांतेदार चक्र और पुराने टेलीफोन की तरह घुमाने वाले डायल होते थे, जिन पर जीरो से नौ तक की संख्याएं अंकित होती थी। अब इसका इस जो पास्कलाइन कंप्यूटर था इसका भी प्रयोग किस लिए किया जाता था? संख्याओं को जोड़ने और घटाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। ठीक है, चलिए इसके बाद कौन-कौन से आविष्कार हुए? इसके बाद आप देख सकते हैं लेबनीज का। ठीक है, लेबनीज का जो यांत्रिक कैलकुलेटर था इसमें इन्होंने इसको किसने बनाया था? लेबनीज ही थे, वो जर्मन के थे 1671 में। इस मशीन को लेबनीज की आपकी रेकनिंग मशीन भी कहा जाता था। यह मशीन जोड़ व घटाव के साथ साथ गुणा व भाग कर सकने में भी समर्थ थी। कार व स्कूटर के स्पीडोमीटर में प्रयुक्त हो जाती थी। यह आपका कार व स्कूटर के आपके स्पीडोमीटर में भी प्रयुक्त की जाती थी।
सोलह सौ इकहत्तर तक आपके जितने भी कंप्यूटर बनाए गए यह क्या जोड़ने और घटाने तक की सीमित थे, ठीक है। जोड़ घटाना गुणा भाग, इससे ज़्यादा ये कुछ काम नहीं कर पाते थे। लेकिन इसके बाद अब आपके आते हैं जेकार्डस लूम नामक का कंप्यूटर बनाया जाता है, जिसे बनाते हैं जोसेफ मेरी जैकार्ड। ये 1801 में बनाते हैं। यह एक ऐसी बनाई मशीन थी जिसमें बुनाई के डिजाइन डालने के लिए छिद्र किए हुए कार्डों का उपयोग किया जाता था। इसका प्रयोग कपड़े बुनने के लिए किया जाता था। तो अभी तक 1671 तक केवल ऐसे कंप्यूटर या फिर आप एक तरीके से कह सकते हैं ऐसे मशीन बनाए गए थे जो केवल और केवल गणना करने के काम आते थे। इसके बाद 1801 में पहली बार एक ऐसी मशीन बनाई गई जिसमें इसका प्रयोग करके कपड़ा बुनने के लिए किया जाता था। इसका प्रयोग किसके लिए किया जाता था? कपड़ा बुनने के लिए, जो कपड़ा की बुनाई होती थी इसके लिए इसका प्रयोग किया जाता था। 1801 के बाद एक और आपका कंप्यूटर का निर्माण हुआ, डिफरेंस इंजन। डिफरेंस इंजन आपका किसने बनाया था? चार्ल्स बैबेज ने। इसको इन्होंने बनाया था 1822 में। इस मशीन में सॉफ्ट तथा गियर लगा होते थे और यह मशीन भाप से चलती थी। इस मशीन की, अब इसकी खास बात क्या थी कि इस मशीन की सहायता से विभिन्न बीजगणितीय फलनों का मान दशमलव के 20 स्थानों तक शुद्धतापूर्वक ज्ञात किया जा सकता था। ठीक है, यानी अगर आप कोई भाग देते हैं वह डेसिमल प्लेस के बाद कट नहीं रहा है तो ये लगभग आपके दशमलव के बाद भी 20 डिजिट तक, 20 स्थान तक शुद्धतापूर्वक ज्ञात हो जाता था। इसका उपयोग बीमा, डाक, रेल उत्पादन में किया जाता था। तो आप देख रहे हैं धीरे धीरे किस प्रकार से कंप्यूटर निर्माण होते चले गए। सबसे पहले केवल गणना करने के लिए, जोड़ने के लिए, उसके बाद धीरे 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 उसमें आपके एक मॉडिफिकेशन होता चला गया। और अब हम क्या कर सकते हैं, अब ऐसे भी जोड़ घटाने गुणा भाग को हम परफॉर्म कर सकते हैं जो कि लगभग मान दशमलव मान के 20 स्थानों तक भी शुद्धतापूर्वक वो उसका कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, डिफरेंस इंजन के बाद आपका आया एनालिटिकल इंजन, जिसको चार्ल्स बैबेज ने ही बनाया अपने ग्यारह साल के बाद 1833 में। इस मशीन में कुल टोटल पाँच मुख्य भाग थे। पहला आपका था इनपुट इकाई, दूसरा था स्टोर, तीसरा आपका मिल था, चौथा कंट्रोल और पांचवा क्या था, आउटपुट इकाई। इस मशीन को आधुनिक कंप्यूटरों का आदि प्रारूप माना जाता है। यह एक मैकेनिकल मशीन था। तो जो असली शुरुआत हुई थी चार्ल्स बैबेज ने 1833 में कर दी थी। आधुनिक कंप्यूटर जो है लगभग इसी प्रारूप में है। ठीक है, इसका प्रयोग सभी गणितीय क्रियाओं को करने के लिए किया जाता था, यानी कि अब गणितीय क्रियाएँ जो भी होती थी वो सभी क्रियाओं को करने में ये आपकी एनालिटिकल इंजन समर्थ थी। ठीक है, ये आपके आधुनिक कंप्यूटरों का प्रारूप आदि प्रारूप माना जाता है। तो ये आप याद रखिएगा कौन सा, एनालिटिकल इंजन चार्ल्स बैबेज 1833। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
इसके बाद आपका आता है टेबुलेटिंग मशीन। इसको बनाया था आपके हरमन हेले होलीरिथ ने, ये 1880 में इसका निर्माण हुआ था। इसमें संख्या पढ़ने का कार्य छेद किए हुए कार्डों द्वारा किया जाता था। एक समय में एक ही कार्ड को पढ़ा जाता था। सन अठारह सौ छियानवे में जो होलीरिथ ने टेबुलेटिंग मशीन कंपनी की स्थापना की, जो पंच कार्ड यंत्र का उत्पादन करती थी। इसके बाद उन्होंने सन 1924 में इसका नाम बदल करके इंटरनेशनल बिजनेस मशीन यानी कि आईबीएम पर रख दिया। ठीक है, इसका प्रयोग आपका 1890 की जनगणना में किया गया था। जो 1890 में जनगणना की गई थी तो जनगणना में प्रयोग किया गया था इसी टेबुलेटिंग मशीन का। ठीक है, इसके बाद आपका आता है मार्क वन। मार्क वन किसने बनाया? हावर्ड आइकन ने 1930 में मार्क वन बनाया। यह विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित विद्युत यांत्रिक गणना यंत्र था, यानी कि यह इलेक्ट्रोमैकेनिकल पहला ऐसा यंत्र था जो बनाया गया था 1830 में। इसमें आपका इंटरलॉकिंग पैनल के छोटे गिलास काउंटर, स्विच और नियंत्रण सर्किट भी होते थे। इसका जो डेटा था, डेटा मैनुअल रूप से इंटर किया जाता था और संचयन के लिए भी इसमें मैग्नेटिक ड्रम का प्रयोग किया जाता था। इसका प्रयोग गणनाएँ करने के लिए किया, मेनली तो जो था इसका प्रयोग इसका भी गणनाएँ करने के लिए ही किया जाता था। ठीक है, लेकिन यह काफ़ी हद तक एक नया रूप दे दिया गया था। इसके बाद आपका आता है एनिएक। एनिएक का फुल फॉर्म होता है electronic numerical integrator and calculator. इसको बनाया था आपके जेपी एकर्ट। जेपी एकर्ट और जॉन मौचली दोनों ने मिलकर 1946 में बनाया था। यह 20 एक्यूमुलेटर्स का एक संयोजन है। इसमें 1800 वैक्यूम ट्यूब्स लगी थी, सॉरी 18,000 वैक्यूम ट्यूब्स लगी थी। कितनी लगी थी? इसमें 18,000 वैक्यूम ट्यूब्स लगी थी। यह पहला डिजिटल कंप्यूटर था। यह क्या था? यह पहला डिजिटल कंप्यूटर था। इसका प्रयोग प्राइवेट फर्मों, इंजीनियर रिसर्च एसोसिएशन और आईबीएम में किया गया था। ठीक है, आईबीएम आपका क्या था? आईबीएम अभी आप लोगों ने क्या देखा? इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। ठीक है, चलिए, तो आईबीएम आपका एक इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है, इसे याद रखिएगा। आईबीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। चलिए, इसके बाद हम लोग देखते हैं। इसके बाद है आपका जो आपका आया था EDSAC, electronic delay storage automatic calculator. इसको आपके किसने बनाया था? मॉरिस विल्कस ने बनाया था उन्नीस सौ उनचास में। यह पहला प्रोग्राम संग्रहित डिजिटल कंप्यूटर था। यह वर्गों के पहाड़ों को भी गणना कर सकता था, यानी वर्ग के दो दूना चार, चार का भी ये मतलब किसी भी वर्ग का, जैसे दो का वर्ग चार होता है तो हर वर्गों का भी यह पहाड़ा की गणना कर सकता था। यह मरकरी डिले लाइनस का प्रयोग मेमोरी और वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग लॉजिक के लिए करता था। ठीक है, अब इसका प्रयोग क्या क्या था? 1950 में जो एम वी विकल्स और व्हीलर ने जीन आवृत्तियों यानी जो जीन फ्रिक्वेंसी थी उससे संबंधित डिफरेंशियल और समीकरण को हल करने के लिए डिफरेंशियल, ठीक है, डिफरेंशियल समीकरण को हल करने के लिए इडसैक का इस्तेमाल किया था। और उन्नीस सौ इक्यावन में मिलर और व्हीलर ने एक उन्यासी यानी 79 अंकों के प्राइम नंबर की खोज करने के लिए इडसैक का इस्तेमाल किया था, ठीक है। इसके बाद आपका आता है एडवैक। एडवैक क्या है? Electronic discrete variable automatic computer. इसको कोई किसने बनाया था? जॉन वॉन न्यूमैन ने बनाया था, ठीक है। 1950 में यह 30 टन बड़ा और 150 फीट चौड़ा यानी काफ़ी विशालकाय इन्होंने बनाया था, 30 टन बड़ा और लगभग आपका 150 फीट बड़ा था। यह इसका भी मेन काम था, इसका मेन काम यही था कि इसका भी काम था गणना करना, ठीक है। यह भी गणनाओं को करता था। इसके बाद ये जो भी थे आपके इतने ही थे, इतने प्रकार के। इसी प्रकार से आपका आप देखें कि किस प्रकार से 1600 से लेकर के 1950 तक इन कंप्यूटरों का निर्माण किया गया, किस अलग-अलग कार्यों को धीरे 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 ऐड करते हुए आज हमारे पास एक ऐसे कंप्यूटर हैं जो आप अपने हाथ में लेकर घूमते हैं। मोबाइल फ़ोन आपका, आपके उसमें कैलकुलेटर से लेकर के फ़ोन कॉल से लेकर के ऑडियो वीडियो हर प्रकार की सुविधाएं आपके इस फ़ोन में दे दी गई हैं। तो हमारा जो कंप्यूटर का विकास हुआ था किस प्रकार से चार दशकों से धीरे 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 एक एक चीज़ों से मिलकर बन बना हुआ था और लगभग आज हमारे पास स्मार्टफोन, एंड्रॉयड फ़ोन सभी प्रकार के कंप्यूटर हमारे पास अवेलेबल हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ठीक है। अभी आपको अगर इस क्लास की पीडीएफ चाहिए और विस्तृत पीडीएफ चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर में डिस्क्रिप्शन में आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और आप वहाँ से जा कर के इसके पीडीएफ को डाउनलोड करके वहाँ से आसानी से रिवीजन कर सकते हैं। तो यदि आपको लिखना नहीं है तो आप लिखिए मत, आपको बना बनाया पीडीएफ मिल जाएगा। आप क्या कर सकते हैं, पीडीएफ को डाउनलोड करके प्रिंट आउट करा करके उसको उसी तरीके से क्या कर सकते हैं, अपना मार्किंग करके आसानी से पढ़ सकते हैं, ठीक।